हेलो दोस्तों, welcome my YouTube channel. दोस्तों आपका एक बार फिर से स्वागत हमारे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आज हम बात करने वाले हैं medicine के लास्ट नेम से या Suffix नेम से जाने उसके यूज और category. दोस्तों अगर आप भी हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं, हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक सब्सक्राइब कमेंट जरूर करें। दोस्तों चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं क्यूनिन। क्यूनिन जो होता है Suffix नाम है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके एग्जाम्पल के बारे में। क्लोरोक्विन, हाइड्रोक्लोरोक्विन, मेफ्लोक्विन। दोस्तों ये सारी medicine क्या होती हैं? anti malarial drug होती हैं। इसका उपयोग कहाँ करते हैं? मलेरिया में करते हैं। दोस्तों ये सारी medicine anti malaria drug होती हैं। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं रिफा। तो दोस्तों जो रिफा नाम है medicine का Suffix नाम है, ठीक है। अब हम दोस्तों देख लेते हैं इसके एग्जाम्पल के बारे में। रिफाम्पिसिन, रिफामपेंटीन, रिफाटर, रिफामेट। दोस्तों ये सारी medicine क्या होती हैं? एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग होती हैं। ये सारी medicine यूज़ करते हैं टीबी में करते हैं। दोस्तों ये सारी medicine क्या होती हैं? हमारी एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग होती हैं। दोस्तों रिफाम्पिसिन कैप्सूल का हमने एक पिक्चर डाली है, आप लोग देख लीजिए। आरसिन 450 जो कि लुपिन कंपनी की है, आप लोग देख लीजिए। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं उडीन। दोस्तों जो उडीन नाम है ये medicine का Suffix नाम है, ठीक है। दोस्तों medicine का लास्ट नाम है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इससे एग्जाम्पल के बारे में। तो लमीउडीन, स्टाउडीन, जिडाउडीन। दोस्तों ये सारी medicine कहाँ यूज होती हैं? एच आई वी या हेपेटाइटिस बी में यूज होती हैं। दोस्तों अगर किसी medicine के लास्ट में उडीन जुड़ा हुआ है तो हमें समझ लेना चाहिए कि सारी medicine कहाँ यूज हो रही हैं, एच आई वी या हेपेटाइटिस बी में यूज हो रही हैं। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं जोलिन। दोस्तों जो जोलिन नाम है ये medicine का Suffix नाम है, medicine का लास्ट नाम होता है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके एग्जाम्पल के बारे में। ऑक्सीमेटाजोलिन, ठीक है, जोलीमेटाजोलिन। दोस्तों ये medicine क्या होती हैं? नज़ल डिकंजेस्टेंट होती हैं, ठीक है। इसका उपयोग कहाँ करते हैं? साइनस में करते हैं और कॉमन कोल्ड में करते हैं। दोस्तों हमने एक फ़ोटो डाला हुआ है ऑक्सीमेटाजोलिन का। दोस्तों एक, एक ड्राप है जो नाक में इसको डालते हैं। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं ट्रॉल। दोस्तों जो ट्रॉल नाम है ये medicine का Suffix नाम है, medicine का लास्ट नाम है, ठीक है दोस्तों। अब हम दोस्तों देख लेते हैं इसके एग्जाम्पल के बारे में। अल्बुटेराल, बम्बुटेराल, फार्मोटेराल। दोस्तों क्या हो गए, ये medicine नाम, नाम हो गए। ये दोस्तों क्या होती हैं? bronchodilator होती हैं। ये कहाँ यूज होती हैं दोस्तों? ये अस्थमा में यूज होती हैं। तो दोस्तों हमें समझ लेना चाहिए कि अगर medicine के लास्ट में टेराल नाम है तो ये सारी medicine क्या है? bronchodilator, यानी ये अस्थमा में यूज हो रही हैं।
अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं लाम, एल ए एम लाम। दोस्तों ये क्या है, medicine का Suffix नेम है, medicine का लास्ट नाम है, ठीक है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके एग्जाम्पल के बारे में। अल्प्राजोलाम, मिडाजोलाम। दोस्तों ये medicine क्या होती हैं, सी एन एस डिप्रेसेंट होती हैं, जिसका उपयोग कहाँ करते हैं, एंजाइटी और डिप्रेशन में करते हैं। दोस्तों अगर किसी medicine के लास्ट में लाम है, एल ए एम है, लाम है, तो हमें दोस्तों समझ लेना चाहिए कि ये medicine क्या है, सी एन एस डिप्रेसेंट हैं, ठीक है। इसका उपयोग कहाँ करते हैं, इसका यूज़ कहाँ करते हैं, एंजाइटी और डिप्रेशन में करते हैं। दोस्तों हमने एक टैबलेट का फ़ोटो डाला है, अल्प्राजोलाम। दोस्तों उसके लास्ट में क्या जुड़ा हुआ है, लाम जुड़ा हुआ है। तो दोस्तों हमें समझ लेना चाहिए कि medicine क्या है, सी एन एस डिप्रेसेंट, यानी इसका उपयोग एंजाइटी और डिप्रेशन में करते हैं। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं पाम, पी ए एम पाम। दोस्तों जो पाम है medicine का Suffix नेम है, ये medicine का लास्ट नेम है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके एग्जाम्पल के बारे में। डाइजेपाम, लोराजेपाम, नाइट्राजेपाम, फ्लोराजेपाम। तो दोस्तों ये क्या हो गई, ये medicine हो गई। ये medicine के लास्ट में क्या जुड़ा हुआ है, डाइजेपाम यानी पाम जुड़ा हुआ है। दोस्तों हमें समझ लेना चाहिए कि ये बेंजोडाइजेपिन ग्रुप की हैं, एक category की हैं। दोस्तों ये कहाँ यूज होती है, इसका उपयोग कहाँ करते हैं, एंजाइटी और सीजर में करते हैं। दोस्तों हमने एक फ़ोटो ये लगा रखा है, एक इंजेक्शन है डाइजेपाम। तो दोस्तों इसके लास्ट में क्या लगा हुआ है, पाम लगा हुआ है। दोस्तों इसका उपयोग, इसका यूज़ कहाँ करते हैं, एंजाइटी और सीजर में करते हैं। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं सेट्रान। दोस्तों जो सेट्रान नाम है ये medicine का Suffix नेम है, medicine का लास्ट नाम है, ठीक है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके एग्जाम्पल के बारे में। अंडनसेट्रान, डोलोसेट्रान, ग्रेनिसेट्रान। दोस्तों ये क्या हो गए, ये medicine के नाम हो गए, ठीक है। इसका उपयोग कहाँ करते हैं, नोजिया और वोमिटिंग में करते हैं। दोस्तों ये क्या होती है, फाइव एच टी थ्री एंटागोनिस्ट होती हैं। दोस्तों हमने एक फ़ोटो डाली है अंडरसेट्रान। दोस्तों उसके लास्ट में क्या जुड़ा हुआ है, सेट्रान जुड़ा हुआ है। दोस्तों हमको समझ लेना चाहिए कि ये medicine कहाँ यूज होती है, नोजिया और वोमिटिंग में यूज होती हैं। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं एज। दोस्तों जो एज नाम है ये medicine का Suffix नाम है, ठीक है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं इसके एग्जाम्पल के बारे में। इमिनेज, रोटावेज, स्ट्रेप्टोकाइनेज। दोस्तों इस सारी medicine के लास्ट में क्या जुड़ा हुआ है, एज जुड़ा हुआ है। दोस्तों ये medicine क्या होती हैं, थ्रोम्बोलाइटिक होती हैं, जो कि क्या करती है, प्रिवेंट ब्लड क्लॉट, जो कि ब्लड को थक्का बनाने से रोकती हैं।
तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा? तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट जरूर करें। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं, धन्यवाद।